नमस्कार दोस्तों, आज है पाँच नवंबर और पाँच नवंबर को फिर से एक नए वीडियो के साथ मैं आपके सामने हाजिर हूँ। जी हाँ, आज अभी हम लोग बात करेंगे YES बैंक के बारे में। तो YES बैंक में कल RAKESH JHUNJHUNWALA जी ने काफ़ी बड़ी क्वांटिटी पे माल उठाई है, बट इसके बाद भी इस स्टॉक पे कोई तेज़ी देखने को नहीं मिली है। तो चलिए इस वीडियो पे देखते हैं कि कौन-कौन से ऐसे ब्रोकिंग फॉर्म ने इस स्टॉक पे किस तरह की रेटिंग दी है। जब आप उस रेटिंग को देखिएगा तो अब आपको समझ में आएगा कि YES बैंक आगे क्या कर सकता है। और जो झुनझुनवाला जी का न्यूज़ फ्लैश हो रहा उसका इम्पैक्ट इस स्टॉक पे कितना गिर सकता है और स्टॉक कहाँ तक जा सकता है, ये सारी चीज़ें इस वीडियो पे अभी हम लोग चर्चा करेंगे। देखिए यहाँ पे कल नौ घंटे पहले ही ये न्यूज़ फ्लैश हुई है कि झुनझुनवाला जी क्या इस स्टॉक को ऐसा कर सकते हैं कि ये कुछ इस तरह के शेप में ट्रेड करे, that means ये डाउनफॉल था और अब ये स्टॉक इस तरह से दौड़ेगा। जी हाँ, V shape recovery, V shape recovery सभी स्टॉक्स पे देखने को नहीं मिलती है। तो ऐसा हो सकता है क्या? मुझे तो ऐसा नहीं लगता। जी हाँ, कितने का माल उठाया? 87 करोड़ का। आप देख रहे हैं ना, 87 करोड़ रुपए एक ही स्टॉक पे इन्होंने लगाया है। तो अगर आप देखेंगे कि 87 करोड़ तो हम लोग स्टॉक मार्केट से शायद कमा भी ना पाएँ, लेकिन इस स्टॉक पे, सिंगल स्टॉक पे इन्होंने BUYING की है। तो सिर्फ झुनझुनवाला जी अगर इस स्टॉक पे BUYING किए हैं इसके वजह से ये स्टॉक चलेगा, ऐसा सुन आ, सोचना काफ़ी बेवकूफ़ी नहीं होगी, क्योंकि इससे पहले भी डी एच एफ एल में इन्होंने BUYING की थी। आपको अगर याद होगा डी एच एफ एल जब ये गिर रहा था, ठीक है ना, उस समय इस स्टॉक पे इन्होंने BUYING की थी और उस इनके BUYING के बाद एक से दो दिनों तक ये स्टॉक चला, ठीक है। उसके बाद फिर से इस स्टॉक में करेक्शन आई और अभी वो खुद ही लॉस में है और बाकी सारे इन्वेस्टर्स का तो कहना ही नहीं है। तो कुछ इस तरह की चीज़ें भी इसमें इन, इनके साथ हो सकती हैं। काफ़ी बड़ी प्रॉब्लम से गुजर रहे हैं अभी YES बैंक। और फंडिंग की बात आई एक दो दिन पहले ही इस स्टॉक पे फंड जो लिक्विडिटी की प्रॉब्लम थी उसके लिए 1.2 बिलियन डॉलर की जो इन्वेस्टमेंट है वो इन्वेस्टमेंट की बात आई, उसमें भी कंफर्मेशन नहीं है कि कब तक होगा, दिसंबर तक का डेट दिया जा रहा। तो आप सोचिए कि आप अगर पैसा लगा के और हमेशा टेंशन में रहते हैं तो ऐसे स्टॉक को क्यों चुनना। हाँ जी हाँ, इस स्टॉक को वॉच लिस्ट पे लगाइए, जब सारी चीज़ें क्लियर हो जाए तब भी भाव हो सकता है आपको कम देखने को मिलेगा, क्योंकि स्टॉक रॉकेट नहीं बन जाएगा और ये वी शेप इस तरह से ट्रेड नहीं करता हुआ दिखेगा, ठीक है ना। ये वी शेप इस तरह से बताया जा रहा, आप जैसे यहाँ से ये स्टॉक कुछ इस तरह का मूवमेंट देने के लिए बोला जा रहा है कि इस तरह का मूवमेंट दिखाया जाएगा तब भी शेप बनेगा। आप देख रहे हैं वी शेप, तो ऐसा नहीं होता। और चलिए अभी देख लेते हैं कि कौन-कौन से बड़े ब्रोकर्स ने इस पे क्या बाय रेटिंग दी है, क्या कितने का डाउनफॉल हो सकता है, कितने का टारगेट है।
देखिए मैं यहाँ पे ब्रोके ब्रोकेज ऑन YES बैंक इसमें कौन कौन से ब्रोकर्स ने कितने का टारगेट और कितने का क्या दिया है वो आपके सामने प्रेजेंट करने की कोशिश की है। देखिए क्लेसा बहुत ही बड़ी ब्रोकिंग फॉर्म 110 का इनका पुराना टारगेट था। देखिए ओल्ड टारगेट और अभी जो है न्यू टारगेट वो 75 का दे रहा। स्टॉक छियासठ रुपये पे ट्रेड कर रहा दैट मीन्स तेरह परसेंट का यहाँ से आप मूव देख सकते हैं आप लोग। एडलवाइज का पाँच परसेंट का मूव देख सकते हैं, सत्तर का टारगेट इन्होंने दिया। नॉर्मा इसमें न्यूट्रल रेटिंग है स्टॉक 66 पे ट्रेड कर रहा 63 का टारगेट है, फाइव परसेंट का डाउनफॉल देख सकते हैं। गोल्डमैन सैक्स इसमें देखिए बासठ रुपये का टारगेट, सात परसेंट का डाउनफॉल हो सकता है। क्रेडिट सिसूज इसमें देखिए दस परसेंट का डाउनफॉल, प्रभुदास लीलाधर ग्यारह परसेंट डाउनफॉल हो सकता है, उनसठ का इन्होंने यहाँ से डाउनफॉल देख सकते हैं आप लोग। जेपी मॉर्गन पचपन रुपये दिखा सकता है ये स्टॉक, कोटक महिंद्रा के हिसाब से पचपन पचपन रुपये देख सकते हैं इस स्टॉक को। सिटी पचास रुपये तक देख सकता है, दिख सकता है ये स्टॉक। उसके बाद है मैक्योर, इसमें पचास रुपये तक दिख सकता है स्टॉक। फिलिप्स कैपिटल पचास, एम के पैंतालीस रुपये और मॉर्गन स्टैनली ने तो चालीस का टारगेट दे दिया। तो यहाँ से चालीस परसेंट का करेक्शन देख सकते हैं आप इस स्टॉक पे, ठीक है ना। तो इतने बड़े ब्रोकर्स ने इस तरह के टारगेट दिए हैं तो उनसे ज़्यादा तो मैं, आप और एक छोटा रिटेल इन्वेस्टर्स नहीं जानते होंगे। इन लोगों के पास जो डिटेल्स मौजूद रहती है वो हम लोग के पास नहीं होती है। और इन्होंने जब मॉर्गन स्टैनली ने 40 का इन पे टारगेट दिया है, यहाँ से 40 परसेंट की डाउनफॉल हो सकती है, तो सावधान हो जाएँ, वरना आप फंसेंगे और पैसा आपका फंस जाएगा। सारी चीज़ें क्लियर होने के बाद ये स्टॉक डेफिनेटली बहुत अच्छा फंडामेंटली है, बट जब तक सारी प्रॉब्लम, सारी न्यूज़ फ्लैश होना बंद नहीं होता, ये स्टॉक इसी तरह से प्ले होगा। तो ये एक अपडेट थी कि झुनझुनवाला जी ने इस स्टॉक को BUYING की तो ये रॉकेट नहीं बन जाएगा। बाकी मर्जी आपकी है, पैसा आपका है, आप पैसा लगा सकते हैं। तो चलिए YES बैंक के लिए इतना ही इस वीडियो पे। अगर कोई ऐसी और अपडेट आती है तो हमारा चैनल आप तक ज़रूर पहुंचा देगा। इस अपडेट को पाने के लिए आपको हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना होगा। उन लोगों के लिए तो स्पेशली जो स्टॉक मार्केट पे है, पहले अपने काम को देखते हैं, दैट मीन्स वो प्राइवेट या गवर्नमेंट किसी सेक्टर में काम करते हैं और इनडायरेक्टली स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट करते हैं, तो उन लोगों के लिए हमारा चैनल सबसे बेस्ट है। वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके जाएं, आपको सारी अपडेट एक ही जगह पे मिल जाएगी। मैं वीडियो को एंड करता हूँ। वीडियो अगर अच्छा लगे तो एक बार लाइक करके मोटिवेट कीजिएगा। आपके एक लाइक से हमें मोटिवेशन मिलता है अच्छे काम करने का। चलिए इस वीडियो को एंड करता हूँ। Thank you.